Hello friends, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने AF method के बारे में, जिसमें हमें अलग अलग AF method देखने को मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इनका यूज़ हमें कब करना है और कैसे करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे पास जो कैमरा मॉडल है वो कैनन का 1500D है, जिस पर मैंने यहाँ पर 55 टू 50 mm का लेंस लगाया हुआ है। तो आज मैं इसमें आपको जो AF method है उसको मैं यहाँ पर लाइव में शूट करके आपको बताऊंगा कि इनमें क्या डिफरेंस होता है और हम इन्हें कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने कैमरा को मैनुअल मोड में सेट किया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर डायलर में देख सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं स्क्रीन की ओर। तो जैसे कि हम जानते हैं कि हमारा जो मैनुअल मोड है उसमें हमें हर एक जो अपनी सेटिंग है वो खुद से करनी पड़ती है। तो मैंने इसे अभी सेट किया हुआ है। तो सबसे पहले हम चलते हैं अभी मेनू में। तो जब आप मेनू में जाओगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर हमें सेटिंग मिल जाती है AF method की। तो AF method का हमें यूज़ अब कैसे करना है ये मैं अभी आपको बताऊंगा। तो जब हम देखते हैं बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर हमारा जो AF method है वो फ्लेक्सी जोन पर यहाँ पर सेट हुआ पड़ा है। तो फ्लेक्सी जोन का मतलब है कि हम यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर फोकस को सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर व्यू है जो डिस्प्ले में कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे जो मैंने सामने दो ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, तो इनमें से मैं अभी किस में फोकस करना चाहता हूँ उन पर मैं सेलेक्ट करके फोकस कर सकता हूँ। जैसे मैं अभी आपको बता देता हूँ, अगर मैं चाहूँ तो अभी मैं यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर एक लेंस है इस पर मैं फोकस करना चाहूँ तो ऐसे मैं इसे क्लिक करूँगा पिक्चर को, तो यहाँ पर मेरा ये फोकस हो गया है और पिक्चर क्लिक हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो फ्रंट में यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है इस पर पूरा परफेक्ट फोकस हुआ पड़ा है, लेकिन जो मेरा बैकग्राउंड में यहाँ पर था तो वो पूरी तरह से ब्लर हो गया है। इसी तरह अगर मैं चाहूँ उसे फोकस में करना चाहता हूँ तो अभी मैं उस पर फोकस करूँगा और उसे सेट करके क्लिक करूँगा, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से इसे क्लिक कर सकता हूँ और ये हमारा फोकस और क्लिक हो गया। तो दोनों पिक में आप जो डिफरेंस है वो देख सकते हैं। एक पर मेरा जो फोकस है वो मेरा यहाँ पर जो बैकग्राउंड में यहाँ पर एक ग्लास पड़ा हुआ है उस पर है, और दूसरे में मेरा जो DSLR का एक लेंस है उस पर है। तो इन दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हैं, यानी कि आप अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर इसे सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप इस AF method का यूज़ करते हैं तो सबसे पहले तो ये हो जाता है कि आपका जो DSLR का लेंस है यहाँ पर आप ऊपर की तरफ दे सकते हैं, जो यहाँ पर AF की ओर सेट हुआ पड़ा है। तो आपको ये चेक करना है कि ये AF की ओर ही हो, अगर MF हुआ तो आपको खुद से सेट करना पड़ेगा, तो इसलिए आपको इसे AF पर सेट कर देना है।
तो अभी हम चलते हैं बैक टू af method. तो यहाँ पर आप देखोगे af method जो फ्लेक्सी जोन है उसका मैंने आपको बता दिया है। सिंपल सा मोड है, इस पर आप जिस पर फोकस करोगे उसे ऑब्जेक्ट पर आपकी जो पिक्चर है वो बिल्कुल परफेक्ट आएगी और दूसरा जो है वो ब्लर हो जाएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी दूसरी सेटिंग की ओर। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक मोड दिया गया है जिसका नाम है लाइव मोड। हम जब लाइव मोड पर क्लिक करते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये हमारा जो ह्यूमन फेस है उसको ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है और उसकी पिक्चर क्लिक करता है। तो चलिए अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं और मैं आपको बता देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो चलते हैं हम अब हम स्क्रीन की ओर। तो ये आप देख सकते हैं मैंने सामने यहाँ पर एक पिक्चर रखी हुई है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा Auto focus है वो खुद से काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो पिक्चर की ओर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो हमारा फेस है उसे यहाँ पर डिटेक्ट कर रहा है। तो आप ये देख सकते हैं। तो ये करेगा क्या, ये ऑटोमेटिकली उसे डिटेक्ट करेगा। ये देखिए, ये डिटेक्ट कर रहा है उसे। ये दोनों ऑब्जेक्ट में से जो हमारा फेस है उसे डिटेक्ट कर रहा है। तो जब ये डिटेक्ट कर लेगा तो आप इसे सिंपली यहाँ से फोकस करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो ऑटोमेटिकली है वो आपके जो फेस है उसकी ओर जाएगा और उसकी पिक्चर क्लिक कर लेगा। यह आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारी पिक्चर है जो बिल्कुल क्लियर I है, वो हमारा बैकग्राउंड है वो बुरी तरह से ब्लर है। तो यही सेटिंग है जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें हमारा जो मॉडल है वो कहीं मूव कर रहा है या कुछ भी कर रहा है तो हम इसकी मदद से आसानी से उसकी पिक्चर क्लिक कर सकते हैं बिना फोकस करे। हमें फोकस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कैमरा ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिटेक्ट करेगा कि यहाँ पर ह्यूमन का फेस कौन सा है और वो उसे पिक्चर क्लिक कर लेगा। तो ये एक परफेक्ट मोड है जिसकी मदद से हम जो हमारा अगर मॉडल है वो मूव कर रहा है तो ऑटोमेटिकली उसे डिटेक्ट करके हम उसकी पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं तीसरे मोड की ओर। ये हमारा है quick mode. Quick mode में ये होता है कि जैसे हमने पिक्चर को, जैसे हमारा फोकस है उसको मैंने पहले से सेट किया हो, जैसे यहाँ पर फोकस था वो वो हमारे मॉडल पर, जैसे कि यहाँ पर एक पिक्चर पड़ी हुई है उस पर पहले से सेट था, तो ये ऑटोमेटिकली उस पर ही पिक्चर अभी क्लिक कर लेगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कहीं भी अपने कैमरा को सेट कर दिया है, अब आप नहीं चाहते कि आप बार बार फोकस करें, तो quick mode का आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर फोकस है जो वो सेट हो चुका है, अब आपको बार बार फोकस करने की ज़रूरत नहीं। अब जैसे ही आप क्लिक करोगे, प्रेस करोगे बटन, तो आप देखोगे ये देखो अपने आप वो फोकस कर रहा है और पिक्चर को क्लिक कर रहा है, क्योंकि उसका जो फोकस है वो यहाँ पर सेट हुआ पड़ा है। तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं एक डॉट सा दिखाई दे रहा है जो यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है जो स्क्योर की शेप में है, तो आप इसको देख सकते हैं। ये हमारा बता रहा है कि ये हमारा जो फोकस है वो यहाँ पर पहले से ही सेट है। अगर आप इसको चेंज करना चाहें तो आप इसको आसानी से यहाँ पर प्लस में जाएंगे, यहाँ पर जाकर आप इसे चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर मैं इसे ऐसे सेलेक्ट कर दूँ तो ये हमारा फोकस है वो फुल हुआ पड़ा है कि वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फोकस करेगा। अगर आप इसको व्यू करोगे तो आप देखोगे कि हमारे जो पॉइंट है, फोकस पॉइंट है, वो सारे के सारे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इससे आप मतलब जो आपको यहाँ पर व्यू व्यू फाइंडर में से दिखाई देता है ना, वही आपको यहाँ पर डिस्प्ले में दिखाई देगा कि हमारा फोकस का पॉइंट कहाँ कहाँ पर सेट किया जा सकता है और आप कुछ वो अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये सिंपल सी सेटिंग है ए एफ मेथड की, जिसको हम यूज़ करके अपनी परफेक्ट पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। सबसे पहले फ्लेक्सी जोन था जिसको आप ज़्यादातर यूज़ करते हो। लाइव मोड में ये ह्यूमन फेस को डिटेक्ट करता है। quick mode में अगर फोकस पहले से हुआ पड़ा है तो उस पर आप आसानी से सिंगल बार में ही पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं अपना टाइम वेस्ट किए बिना। तो ये तीनों सेटिंग्स बहुत ज़रूरी हैं। मैंने जो जो तीनों सेटिंग्स हैं इनका यूज़ अभी किया था मैनुअल मोड में। अगर आप चाहें तो इसको ऑटो में भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी सिंपल सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे आप ए एफ मेथड को यूज़ कर सकते हैं और परफेक्ट पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।